हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Tanvi ki rasoi में। तो आज हम बनाएंगे baigan ke pakode, बहुत ही ज़्यादा tasty और बहुत ही आसान तरीके से कम समय में कम सामान के साथ फटाफट से बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए baigan ke pakode बनाना शुरू करते हैं। तो baigan ke pakode बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो फ्रेश दो बैगन ले लिए हैं। तो बैगन को अब हम कट करेंगे और ध्यान रखें, बैगन को कट करने से पहले बैगन को अच्छे से धुल लें, बैगन ताज़ा ही लेना है। तो यहाँ पर अब हम लेंगे एक थाली, इस तरीके से मैंने एक थाली ले लिया है और अब हम बैगन को कट करेंगे। तो बैगन के डंठल को हम पहले कट करेंगे। इस तरीके से हम बैगन के डंठल को कट कर लेंगे और इसके पीछे वाले भाग को भी हम इस तरीके से कट कर देंगे। और अब हम इसको बीच से कट करेंगे, इस तरीके से बीच से कट करेंगे। और अब हम इसको इसी तरीके से गोले गोले स्लाइसेस में कट करेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, पतले पतले पीसेस में हम इसे कट करेंगे। और इसी तरीके से सारे ही बैगन को हमें कट कर लेना है गोल गोल पीसेस में। बहुत ही आसानी से ये कट जाते हैं दोस्तों। और आप देख सकते हो ये बिल्कुल नरम है, बिल्कुल नरम बैगन लेना है, टाइट बैगन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नरम बैगन लेना है हमें। तो यहाँ पर इसी तरीके से सारे बैगन को मैं काट लेती हूँ, इसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारे ही बैगन को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, बिल्कुल पतला भी नहीं किया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे इस तरीके से, और नमक डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सारे बैगन में नमक अच्छे से लग जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारे बैगन में नमक मैंने अच्छे से लगा दिया है, मतलब ये बढ़िया से मिक्स हो गया है। तो अब हम बैगन को ढक करके साइड में रख देते हैं और इसके लिए बैटर रेडी करेंगे। तो यहाँ पर अब हम इसको इस तरीके से ढक करके साइड में रख देते हैं। और अब हम लेंगे एक दूसरा बर्तन। तो अब यहाँ पर मैंने ले लिया इस तरीके से एक दूसरा बर्तन और अब हम इसी में बैटर को रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कटोरी बेसन, ये चने का बेसन है, तो पूरा हम इसमें पलट देंगे और आधी कटोरी हम बेसन इसमें और लेंगे, ठीक है। टोटल मैंने डेढ़ कटोरी बेसन लिया है, तो अभी हम आधी कटोरी इसमें बेसन और ऐड करेंगे। तो ध्यान रखिए बेसन को छान लेना है, मैंने बेसन को पहले ही छान लिया है। यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी डाल दिया है कलर के लिए।
तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप हिसाब से डालें, पहले से ही बैगन में मैंने थोड़ा सा डाला है तो हिसाब से डालिए आप। तो यहाँ पर नमक डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन। तो अजवाइन डालने से इनमें फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया पकौड़े लगते हैं, तो आप ज़रूर डालिए अजवाइन। तो यहाँ पर अजवाइन मैंने डाल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मिर्ची पाउडर। अगर तीखा ज़्यादा पसंद है आपको तो हल्का सा मिर्ची पाउडर बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और बारीक कट करके हरी धनिया ले लिया मैंने थोड़ा सा, उसको बाद में मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने से हमारे जो पकौड़े हैं बहुत ही फूले फूले बनेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर बेकिंग सोडा मैंने डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बढ़िया से इसको मिक्स कर लेना है। मैंने बेकिंग सोडा लिया है दोस्तों, मीठा सोडा नहीं। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे, जो केक में डाला जाता है वही वाला। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से इसका बैटर रेडी करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, इकट्ठे सारा पानी नहीं डालना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका बैटर रेडी कर लेते हैं। तो इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसको अच्छे से घोल लेंगे, इसका बैटर रेडी कर लेंगे। तो ध्यान रखिए थोड़ा थोड़ा ही पानी डालना है, इकट्ठे सारा पानी नहीं डालना है, वरना इसमें लम्स पड़ सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है, लेकिन इसमें पानी थोड़ा सा कम है तो पानी हम इसमें और ऐड करेंगे। और इसे बहुत ही अच्छे से लगभग तीन से चार मिनट तक बढ़िया से फेंटना है। जितने अच्छे से आप फेंटेंगे उतने ही अच्छे पकौड़े बनेंगे आपके। तो यहाँ पर बेसन को मैंने बहुत ही अच्छे से घोल लिया है, बहुत ही अच्छे से फेंट लिया है। यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल दिया है मैंने बैटर में और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बढ़िया तरीके से बारीक कटी हुई हरी धनिया को बेसन में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसको मैंने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर मैंने बैगन भी ले लिया है जो हमने काट करके रखा था ना बैगन को। तो यहाँ पर ये देखिए बैगन भी ले लिया है। तो अब हम बैगन को बेसन में डिप करेंगे, इस तरीके से बैटर में डिप करेंगे बढ़िया से। और अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो फ्राई होने के लिए तेल मैंने पहले से गर्म करने के लिए रख दिया था, तो तेल बढ़िया गर्म है। तो एक एक करके इसी तरीके से एक बार कढ़ाई में जितने आ जाते हैं उतने पकौड़े हम डाल देंगे। तो एक बार में जितने आ जाते हैं उतने हम डाल देंगे और इसे थोड़ी देर फ्राई होने देंगे। इसके बाद हम इसको पलटेंगे। तुरंत से नहीं टच करना है दोस्तों, थोड़ी देर फ्राई होने दें, इसके बाद इसको पलटें। तो यहाँ पर एक बार में चार पकौड़ों को हम फ्राई कर रहे हैं। तो थोड़ी देर फ्राई होने के बाद इस तरीके से हम इसको पलट देंगे।
तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो इसी तरीके से सारे ही पकौड़े को मैंने पलट दिया है, बढ़िया से तेल में पलट दिया है और दोनों तरफ से बढ़िया से फ्राई होने तक हम इनको फ्राई करेंगे। इसके बाद हम इनको कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। तो अभी हम इसे थोड़ी देर और फ्राई करेंगे ताकि ये बढ़िया से फ्राई हो सकें, अंदर तक बढ़िया से पक सकें। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो वापस से मैंने इन्हें पलट दिया है और ये बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं। सारे के सारे पकौड़े बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं और थोड़ी देर हम इन्हें और फ्राई होने देंगे। इसके बाद हम इनको वापस से पलटेंगे। अलट पलट के दोनों तरफ से बढ़िया क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। इसके बाद हम इनको कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो पकौड़े का कलर बिल्कुल बढ़िया से चेंज हो गया, बहुत ही प्यारा कलर आया है पकौड़े में, आप देख सकते हो। तो पकौड़े बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम सारे पकौड़े को निकाल के अलग प्लेट में रख लेंगे। इसी तरीके से सारे ही पकौड़े को अलग प्लेट में निकाल करके रख लेंगे। तो अभी मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ, आप खुद देख सकते हो ये कितने फूले फूले पकौड़े बन करके तैयार हुए हैं। तो इसी तरीके से दूसरी बैच को भी हम फ्राई कर लेंगे। इसी तरीके से एक एक करके सारे पकौड़े को डाल देंगे, एक बार में जितने आ जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो पकौड़े को मैंने डाल दिया है। थोड़ी देर फ्राई होने के बाद हम इन्हें भी पलट देंगे। इस तरीके से सारे ही पकौड़े को हमें पलट देना है। तो अब हम दोनों तरफ से अच्छे से इनको फ्राई कर लेंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों तरफ से पकौड़े बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं, बिल्कुल बढ़िया सा कलर आया है इनमें। तो थोड़ी देर फ्राई होने के बाद अब हम इनको कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज की ये baigan ke pakode ki recipe आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए और पे क्लिक कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो इसी तरीके से सारे ही पकौड़े को फ्राई करके मैंने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़बरदस्त पकौड़े बन करके तैयार हुए हैं दोस्तों। आप इन्हें अपनी पसंद की किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं या फिर चाय के साथ इसे सर्व करें, बहुत ही मज़े की लगेगी। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसे ही नई नई और इजी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।